गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं जीव विज्ञान कक्षा दस बायोलॉजी चैप्टर सात अनुवांशिकता तथा जैव विकास। चैप्टर का आपका नाम हो गया अनुवांशिकता तथा जैव विकास। VVI objective question NCERT pattern पर आधारित objective question. दोस्तों आपको हम सबसे पहले बताते हैं अनुवांशिकता क्या है। तो दोस्तों आपको हम बता दें कि अनुवांशिकता जो है आपको क्या है, इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले जनकों से उनके संतानों में पीढ़ी दर पीढ़ी युग्मों के माध्यम से पैतृक गुणों का संचरण आनुवंशिकता कहलाता है। दोस्तों इसके बाद है आपका जैव विकास। तो जैव विकास क्या है इसके बारे में आपको बताता हूँ कि जैव विकास क्या है। तो दोस्तों आपको हम बता दें कि जैव विकास जो है आपका पृथ्वी पर वर्तमान जटिल प्राणियों का विकास प्रारंभ में पाए जाने वाले सरल प्राणियों में परिस्थिति और वातावरण के अनुसार होने वाले परिवर्तनों के कारण हुआ। सजीव जगत में होने वाले इस परिवर्तन को जैव विकास कहते हैं। अब दोस्तों हम बढ़ते हैं प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है हमारा, किसी जीव की जीनी संरचना कहलाता है लक्षण प्रारूप या फेनोटाइप, जीन प्रारूप या जीनोटाइप, आनुवंशिकी या विभिन्नता। दोस्तों आपको हम बता दें कि किसी जीव की जीनी संरचना कहलाता है जीन प्रारूप या जीनोटाइप। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए बगीचे में उगाए जाने वाले किस पौधे का चयन किया? साधारण मटर, उड़हुल, गुलाब या शहतूत। मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए बगीचे में उगाए जाने वाले किस पौधे का चयन किया? तो दोस्तों साधारण मटर का आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत विभिन्नता तथा आनुवंशिकता का अध्ययन किया जाता है क्या कहलाता है? जीवस जीवाश्म विज्ञान या भ्रूण विज्ञान या जीव विज्ञान या अनुवांशिकी। दोस्तों आपको हम बता दें जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत विभिन्नता तथा आनुवंशिकता का अध्ययन किया जाता है उसे हम अनुवांशिकी कहते हैं। आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, अफ्रीकी मानव का सबसे निकट संबंधी क्या है?
चिंपैंजी, गोरिल्ला, बंदर या गिलहरी। दोस्तों आपको हम बता दें अफ्रीका मानव का सबसे निकट संबंधी है चिंपैंजी, आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा, पक्षी तथा तितली के पंख हैं समजात अंग, असमजात अंग या अवशेषी अंग या कोई नहीं। पक्षी तथा तितली के पंख हैं असमजात अंग, आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, आनुवांशिकी जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत अध्ययन किया जाता है आनुवांशिकता तथा विभिन्नता, जैव प्रौद्योगिकी, जीवाश्म या कारिकी। दोस्तों आनुवांशिकी जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत अध्ययन किया जाता है आनुवांशिकता तथा विभिन्नता का, आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, विकासीय दृष्टिकोण से हमारी सर्वाधिक समानता किससे है? चीन के विद्यार्थी, चिंपैंजी, मकड़ी, जीवाणु। विकासीय दृष्टिकोण से हमारी सर्वाधिक समानता किससे है? तो दोस्तों आपको हम बता दें चिंपैंजी से है, आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, आनुवांशिक विभिन्नता का मुख्य कारण क्या है? डीएनए के नाइट्रोजनी क्षारकों के अनुक्रम में परिवर्तन, जलवायु में परिवर्तन, भौगोलिक पृथक्करण, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों आपको हम बता दें कि आनुवांशिक विभिन्नता का मुख्य कारण है डीएनए के नाइट्रोजनी क्षारकों के अनुक्रम में परिवर्तन, तो आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, लैंगिक पुनर्योग किसके कारण होता है? लैंगिक पुनर्योग किसके कारण होता है? अलैंगिक जनन, लैंगिक जनन या पार्थेनोजेनेसिस जनक या एमाइटोसिस। दोस्तों आपको हम बता दें कि लैंगिक पुनर्योग किसके कारण होता है? तो लैंगिक जनन के कारण होता है, आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, मेंडल के द्विसंकर संकरण का लक्षण प्रारूपी अनुपात कितना था? मेंडल के द्विसंकर संकरण संकरण का लक्षण प्रारूपी अनुपात कितना था? नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक, नौ अनुपात छः अनुपात एक, नौ अनुपात एक अनुपात एक अनुपात पाँच, नौ अनुपात चार, तीन अनुपात चार। तो दोस्तों आपको हम बता दें कि आपका आंसर हो जाएगा नौ अनुपात तीन, फिर अनुपात तीन, फिर अनुपात एक, आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, लघु पैमाने पर नई उप प्रजाति का विकास क्या कहलाता है? लघु पैमाने पर नई उप प्रजाति का विकास क्या कहलाता है? सूक्ष्म विकास, वृहद विकास, जैव विकास, अनुवांशिक विकास। दोस्तों आपको हम बता दें कि लघु पैमाने पर नई उप प्रजाति का विकास जो कहलाता है वो है आपका सूक्ष्म विकास। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, वैसे अंग जो रचना और उत्पत्ति या उद्भव के दृष्टिकोण से एक दूसरे से भिन्न हो परंतु एक ही प्रकार के कार्यों का निष्पादन करे कहलाते हैं। वैसे अंग जो रचना और उत्पत्ति या उद्भव के दृष्टिकोण से एक दूसरे से भिन्न हो परंतु एक ही प्रकार के कार्यों का निष्पादन करे कहलाते हैं। समजात अंग, असमजात अंग, अवशेषी अंग या कायिकी अंग। दोस्तों आपको हम बता दें कहलाता है असमजात अंग। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, डीएनए के अनुक्रम के तुलनात्मक अध्ययन द्वारा किसी जीव के पूर्वजों को खोज क्या कहलाती है? आणविक जातिवृत्त, जीनोटाइप, उत्परिवर्तन, प्राकृतिक चयन। डीएनए के अनुक्रम के तुलनात्मक अध्ययन द्वारा किसी जीव के पूर्वजों को खोज को आणविक जातिवृत्त कहलाता है। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, हिस्टोन प्रोटीन पाया जाता है डीएनए में, जीन जीन में, पादप में, जंतु में। दोस्तों आपको हम बता दें कि हिस्टोन प्रोटीन पाया जाता है आपको जीन में। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, मेंडल ने मटर में कितने गुणों पर कार्य किया था? मेंडल ने मटर में कितने गुणों पर कार्य किया था? तो दोस्तों आपको हम बताते हैं कि मेंडल ने मटर पर सात गुणों का कार्य किया था। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, पृथक्करण का नियम किसने दिया था? मेंडल, डार्विन, एसिरियंस, बेबीलोनियन। दोस्तों आपको हम बता दें कि पृथक्करण का नियम जो है मेंडल ने दिया था। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, लंबे एवं बौने पौधों के बीच संस्करण कराने पर मेंडल को एफ टू पीढ़ी में कितने पौधे मिले थे जिनमें बौनापन पर जीन था पर पौधे लंबे थे? दो, एक, तीन या चार। तो दोस्तों आपको हम बता दें दो, आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, मेंडल के द्विसंकर संकरण में मटर के बीज के किस गुण को प्रभावी माना गया था? हरा, पीला, पीला एवं हरा, पीला एवं गोलाकार। दोस्तों आपको हम बता दें कि आपका आंसर हो जाएगा पीला एवं गोलाकार, आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, मेंडल के स्वतंत्र विन्यास का एफ टू पीढ़ी में कौन बेहतर उदाहरण है? पीला झुर्रीदार, पीला गोलाकार, हरा गोलाकार, ए एवं सी दोनों। दोस्तों आपको हम बता दें कि मेंडल के स्वतंत्र विन्यास का एफ टू पीढ़ी में बेहतर है आपको ए और सी, यानी कि पीला झुर्रीदार और हरा गोलाकार, आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, मनुष्य के शुक्राणु या अंडाणु में कितने जोड़े गुणसूत्र होते हैं? मनुष्य के शुक्राणु एवं अंडाणु में कितने जोड़े गुणसूत्र होते हैं? तो दोस्तों आपको हम बता दें एक भी नहीं होता है, आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, ड्रोसोफिला के नर में कितने जोड़े समान एक्स गुणसूत्र होते हैं? दो, एक, तीन या एक भी नहीं। तो दोस्तों एक भी नहीं होता है, आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, मनुष्य में एंटीजन ए एवं बी रक्त में कहाँ पाए जाते हैं? मनुष्य में एंटीजन ए एवं बी रक्त में कहाँ पाए जाते हैं? प्लाज्मा में, आरबीसी में, आरबीसी के सतह पर कहीं नहीं। तो दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा आरबीसी की सतह पर, आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, लिंग गुण सूत्र का पूर्ण जोड़ा पाया जाता है। लिंग गुण सूत्र का पूर्ण जोड़ा पाया जाता है पुरुष में, स्त्री में, पुरुष और स्त्री दोनों में या किसी में भी नहीं। तो दोस्तों आपको हम बता दें पाया जाता है स्त्री में, आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, मानव शरीर के किसी सामान्य कोशिका में गुणसूत्रों को कितने युग्म होते हैं? इक्कीस, बाईस, तेईस या छियालीस। दोस्तों मानव शरीर के किसी सामान्य कोशिका में गुणसूत्रों के युग्म जो होते हैं आपको ट्वेंटी थ्री यानी तेईस, आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, समजात अंगों का उदाहरण है हमारा हाथ तथा कुत्ते के अग्रपाद, हमारे दांत तथा हाथी के दांत, आलू एवं घास के ऊपरी भूस्तरी। दोस्तों समजात अंगों का उदाहरण जो है इसमें से सभी है, आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, विकास के आधार पर निम्नलिखित में से किसका शारीरिक अभिकल्प उत्तम है? जीवाणु, मकड़ी, मछली या चिंपैंजी। तो दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा चिंपैंजी, डी नंबर।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, वंशागत नियमों का प्रतिपादन किसने किया? वंशागत नियमों का प्रतिपादन किसने किया? Charles Darwin, Robert Hooke, J C Bose, Gregor John Mendel. दोस्तों आपका सवाल है वंशागत नियमों का प्रतिपादन किसने किया? तो दोस्तों आपको हम बता दें ग्रेगर जॉन मेंडल ने। आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, द ओरिजिन ऑफ स्पीशीज नामक पुस्तक किसने लिखी? डार्विन, ओपेरिन, लेमार्क, कोई नहीं। दोस्तों आपको हम बता दें आपका आंसर हो जाएगा द ओरिजिन ऑफ स्पीशीज नामक पुस्तक ने डार्विन ने लिखा था। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा, स्त्रियों में लिंग गुणसूत्र का युग्म होता है। स्त्रियों में लिंग गुणसूत्र का युग्म होता है X Y, X X, Y Y या सभी। तो दोस्तों स्त्रियों में लिंग गुणसूत्र जो होता है आपको एक्स एक्स होता है। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। दोस्तों आपको हम बता दें कि हमारा अगला चैप्टर आठ यानी हमारा पर्यावरण, यानी दोस्तों जीव विज्ञान बायोलॉजी कक्षा दस चैप्टर आठ आपको हम अगला वीडियो लेकर आएंगे बहुत ही जल्द। V V I objective question जो कि N C E R T pattern पर आधारित है। दोस्तों आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।